दोस्तो आप ये तो जानते हैं कि हाइडरोलिक प्रेस के सामने कोई भी चीज नहीं टिक पाती चाहे वो कांच से बना हुआ हो या फिर मजबूत लोहे की कुलहाडी हो हाइडरोलिक प्रेस के सामने सभी हार मान जाते हैं लेकिन अब इस मिस्त्र धातू से बनी बॉल का कमाल जब हाइडरोलिक प्रेस इस बॉल को प्रेस करता है तो इसे खुझ भी नहीं होता लेकिन जैसे ही हाइडरोलिक प्रेस 110 टन का वजन लगाता है तो बॉल पिचकने के बज़ाए हाइडरोलिक प्लेटी तूट जाता है और इसका कारण गेंद का गोल अकार है दोस्तों आपको क्या लगा था क्या गेंद पीचक पाएगा या नहीं कमेंट्स करके जरूर बताएं